हेलो हाय सब लोगों को। तो सबसे पहले आप सब लोगों को गुड आफ्टरनून। हालांकि ये गुड मॉर्निंग की वीडियो होने वाली थी बट थोड़ा सा लेट हो गया, आज संडे है। तो आज तो सुपर संडे नहीं होगा क्योंकि हम सुपर संडे वाली वीडियो में मान के चलो फ्राइडे को ही मिल चुके थे, जिस दिन हमारा कपास दिवस था यानी कि कॉटन डे। तो मैंने सोचा ठीक है आज फिर से मिलते हैं और प्रैक्टिस फिर से करते हैं। आजकल हम लोग डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं, कल नहीं हो पाई थी फ़िलहाल। तो आज स्टार्ट करते हैं। और इसके पहले हम लोग दस प्रैक्टिस सेट कर ही चुके हैं। ये हम लोगों का प्रैक्टिस सेट जो है कौन सा है, इलेवन है। और आप भाई जो लोग सो रहे हैं उन लोगों को गुड मॉर्निंग, ताकि उठ जाएं, क्योंकि आज संडे है तो देर तक सोना बनता है, बिल्कुल बनता है। लेकिन मुझे लगता है आपका बारह एक बज चुका है तो इतना ज़्यादा भी नहीं बनता है ना। तो प्रैक्टिस सेट आपको देखिए करना ज़रूरी है, मैं डेली कह ही रही हूँ। और प्रीवियस इसमें जो है प्रैक्टिस सेट हम लोग करते हैं, प्रैक्टिस सेट वाले भी पेपर होते हैं इसमें, मतलब कि सैम्पल पेपर भी होते हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स भी होते हैं। तो इसको आप लोग ज़रूर सॉल्व करिए। यहाँ यहाँ की बात नहीं कर रही हूँ मैं, कहीं भी अगर आप कर रहे हैं, आप अपने किसी बुक से कर रहे हैं, आप किसी प्रैक्टिस सेट पेपर से कर रहे हैं, है ना, या किसी अदर चैनल से कर रहे हैं, तो बिल्कुल करिए, भरपूर मात्रा में करिए। कोशिश कीजिए कि जो मतलब आप टॉपिक पढ़ चुके हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन करिए। क्वेश्चन करके आप देख सकते हैं कि ये टॉपिक जो आपने पढ़ा है उससे जो क्वेश्चन फ्रेम होते हैं या फ्रेम होंगे वो आप कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, या अगर आप कर पा रहे हैं तो उसको आप उसकी लैंग्वेज समझने में आपको कितना टाइम लग रहा है, बहुत ज़्यादा उलझन हो रही है या आप तुरंत समझ जा रहे हैं, है ना। तो ये सब बातें हैं। और दूसरी चीज़ है कि वीडियो आपकी T G T, P G T, L T, G I C, NET या फिर ICAR NET या फिर का पी एच डी कोई एंट्रेंस एग्जाम है या फिर आपका हायर एजुकेशन वाला जो assistant professor का एग्जाम होने वाला, उन सभी एग्जाम के लिए L T G I C सब कुछ के लिए आपका ये वीडियो अच्छी मतलब अच्छे तरीके से हेल्पफुल है, ठीक है। और अभी मुझे लग रहा है तीन से चार सेट जब हम कर किया है हमने प्रैक्टिस वाला, तो उसको आप देख के अंदाज़ा लगा ही पा रहे होंगे क्वेश्चन की क्वालिटी क्या है, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो बनी थी गुड मॉर्निंग में अपलोड होने के लिए, हालांकि बन नहीं पाई, तो आप लोगों को फिर से गुड मॉर्निंग भी और गुड आफ्टरनून भी और गुड नाइट भी, है ना, सब कुछ अब एक ही बार मिलते हैं तो सब कुछ बोल देना ज़रूरी है, ठीक है। और दूसरी चीज़ एक आपको लाइन दिख रही होगी कि never accept the definition from life, sorry definition of life from others, it is your life, define it yourself. देखो होना क्या है कि आपकी लाइफ है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पर जैसे है ना कि it is your life, बात सही हमारी लाइफ है, तो हमें क्या चीज़ें सीखनी है और किस तरह से सीखनी है ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। और डिफाइन वाली बात हमें किसी को यहाँ प्रूफ नहीं करना बहुत ज़्यादा, लेकिन जो है आप अभी आप क्या कर रहे हैं, अभी आप तैयारी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये चीज़ आप खुद तय करिए कि आपको कहाँ से और कैसा और किस तरीके से और कितना पढ़ना है, ठीक है। तो दूसरों को ज़्यादा बोलने का आप वो मत दीजिए कि अगर कोई दूसरा कुछ आपको बोल भी रहा है तो उससे आप ज़्यादा प्रभावित मत होइए, ठीक है। अपने आप को उससे आपको ज़्यादा इफेक्ट नहीं डालना है, अपने तरीके से आपको चीज़ें करते रहना है। और जब आप अपने तरीके से चीज़ें करेंगे तो जाहिर सी बात है बहुत अच्छे से कर पाएंगे, और जब अच्छे से करेंगे तो आपका जो गोल है वो भी आपको अचीव होएगा, ठीक है। तो चलिए बातें हो गई, अब हम थोड़ा सा अपना आते हैं क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका पहला सवाल। तो देखिए विटामिन सी का सर्वाधिक प्रचुर स्रोत है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन हों वो थोड़े से ईजी रहे, है ना। बहुत ईजी नहीं है क्योंकि देख रहे हैं आप इसमें कि ये जो चारों चीज़ें दी दी गई हैं इसमें सब में विटामिन सी होता है। बंद गोभी में भी, मतलब जो आपको कैबेज है, अंकुरित अनाज यानी कि आपका जो क्या कहते हैं जर्मिनेट सीरियल्स होते हैं, संतरा होता है उसमें भी होता है। लेकिन यहाँ पर शब्द आप देखिए क्या है कि बिल्कुल रिच सोर्स की बात हो रही है, ठीक है। किसकी बात हो रही है? रिच सोर्स, यानी कि प्रचुर स्रोत यहाँ पे बोल रहा है। तो प्रचुर स्रोत आपका क्या होगा? आंवला, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा अति सूक्ष्म जीवों को निष्क्रिय किया जा सकता है, ठीक है, जो बिल्कुल माइक्रोब्स होते हैं उनको कैसे इनएक्टिव किया जा सकता है, उबाल कर, बर्फ में जमा कर, निर्जलीकरण द्वारा या इन सभी के द्वारा। ये जो क्वेश्चन है आपका ये उसे फूड स्टोरेज से है, जो हम लोग फूड स्टोर करते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो हम उबाल करके भी करते हैं, बर्फ में जमा करके भी इसको निष्क्रिय कर सकते हैं और निर्जलीकरण द्वारा भी कर सकते हैं। तो आपका option number D is right. फिर नेक्स्ट है हमारा किसी किसकी कमी के कारण पोषण परक रक्ताल्पता हो सकती है। रक्ताल्पता मतलब आप जानते ही हैं कि एनीमिया की बात हो रही है। तो आपका ऑप्शन है आयरन यानी कि लौह, इसके बाद फॉलिक एसिड और तथा vitamin B twelve. Folic acid कौन सा विटामिन बी है जरा ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद प्रोटीन और डी है आपका इन सभी से। तो देखिए लौह की कमी से भी एनीमिया होता है, फॉलिक एसिड की कमी से भी होता है और विटामिन बी ट्वेल्व की वजह से भी होता है, ठीक है। तो क्या कहते हैं ये जो आपका फॉलिक एसिड है इससे मैक्रोसाइटिक एनीमिया होता है और विटामिन बी ट्वेल्व से आपका पर्नीसियस एनीमिया होता है और जो लौह है आपका इससे जो आपका मैक्रोसाइटिक या फिर हाइपोक्रोमिक एनीमिया होता है, ठीक है। तो ये जो आपका ऑप्शन होगा इसमें डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि कभी कभी होता क्या है कि जब फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व की भी कमी हो जाती है तो साथ में प्रोटीन की भी थोड़ी कमी हो जाती है, तो उससे भी एनीमिया होने में एक फैक्टर निभाता है प्रोटीन भी आपका, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा, ठीक। फिर नेक्स्ट है किसका उपयोग कर दूध से पनीर बनाया जा सकता है, जो आप पनीर बनाते हैं हम लोग तो उससे किससे बनाते हैं, जो आपका वे वाटर है मतलब कि छेने द्वारा छोड़ा गया पानी, फिर रेनिन, फिर नींबू का रस, उपर्युक्त सभी। तो सबसे आप बना सकते हैं, पनीर आप बनाते ही होंगे है ना, तो सबसे बना सकते हैं, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तम कोलेस्ट्रॉल अंश है। उत्तम कोलेस्ट्रॉल का मतलब आपका यहाँ पे गुड मतलब गुड कोलेस्ट्रॉल से है। जैसे हम लोग एक बैड कोलेस्ट्रॉल पढ़ते हैं तो इसमें देखिए आपका ए ऑप्शन है low density lipoprotein, very low density lipoprotein और हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन या फिर ट्राइग्लिसराइड। तो वेरी लो डेंसिटी का मतलब आपका वी एल और डी एल, और फिर क्या बोलते हैं, सॉरी लो डेंसिटी यहाँ पर ये होगा, एक सेकेंड, लो डेंसिटी आपका ये होगा सिर्फ, ठीक है, एल डी एल होगा सिर्फ, और वेरी लो डेंसिटी में आपका वी एल डी एल, ठीक है, और हाई डेंसिटी मतलब आपका एच डी एल, ठीक है, और ट्राइग्लिसराइड आपको यहाँ बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं लिखूंगी नहीं। तो इसमें जो उत्तम कोलेस्ट्रॉल का माना जा रहा है वो हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो होता है इसको गुड कोलेस्ट्रॉल और उत्तम कोलेस्ट्रॉल माना जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा विस्तार कार्यक्रम नियोजन का पहला चरण है, तो कौन सा पहला चरण है देख लेते हैं। उद्देश्य विधान, कार्य योजना, स्थिति का विश्लेषण और कार्यान्वयन। तो जाहिर सी बात है सी ऑप्शन करेक्ट है, क्यों? क्योंकि सबसे पहले अगर हम कोई भी प्रोग्राम का मतलब नियोजन करते हैं या प्लान करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या स्थिति है जहाँ के लिए आप प्रोग्राम जो है प्लानिंग कर रहे हैं वहाँ की क्या सिचुएशन है, उसको पहले हम एनालाइज कर रहे थे, फिर उसी के अकॉर्डिंग हम अपने कार्यक्रम का जो मेथड है या किस तरीके से वहाँ कम्युनिकेट करेंगे, कौन सी विधि का उपचार मतलब वहाँ पे संचालन करेंगे, ये सारी चीज़ें हम लोग पहले एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहला चरण क्या होगा, स्थिति का विश्लेषण। नेक्स्ट है व्यंजन सूची का उपयोग कहाँ होता है, रेल खान पान व्यवस्था में, मध्याह्न भोजन में, महाविद्यालय छात्रावास में, ऑफिस कैंटीन में। तो इसमें जो आपका ऑप्शन नंबर राइट होगा वो होगा रेल खान पान में, ठीक है।
फिर है नेक्स्ट है हमारा एसिड रंजकों के साथ सिल्क के प्रिंटिंग के लिए प्रयुक्त गोंद है, ठीक है। तो कौन सा है? गम अरेबिक है, ये सब गोंद के प्रकार हैं आपके। तो सोडियम एलिग्रेट है, सिंथेटिक प्रगाढ़क है, इसके बाद आपका ग्वार गोंद है। तो जो एसिड रंजकों के साथ सिल्क की प्रिंटिंग के लिए यूज़ किया जाता है वो किया जाता है आपका ग्वार का गोंद, ठीक है। कौन सा? ग्वार गम बोलते हैं इसको। फिर है पॉलिएस्टर के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रंजक है एजोइक, बेसिक, डिस्पर्स या फिर रिएक्टिव। तो पॉलिएस्टर के लिए जो आपका रंजक यूज़ किया जाता है वो आता है आपका डिस्पर्स डाई, ठीक है, डिस्पर्स आपका इसमें राइट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है सिलाई मशीन से सिलाई करते समय यदि सीवन के निचले भाग में लूप नजर आए तो इसे बदलना चाहिए। क्या बदल, अगर मान लीजिए आप सिल रहे हैं और उसमें लूप नजर आ रहा है, मतलब बड़े बड़े धागे फंदे जैसे छूट रहे हैं, तो उसको आपको क्या बदलना चाहिए? उसमें आपको बॉबिन बदलना चाहिए या धागा बदलना चाहिए या टेंशन डिस्क, ये टेंशन डिस्क होता है आगे, टेंशन डिस्क बदलना चाहिए या सिलाई की लंबाई बदलनी चाहिए। तो इसमें जो हम बदलते हैं हमें क्या बदलना चाहिए? जो आपका टेंशन डिस्क होता है उसको बदलना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट है एक पैटर्न में डार्ट को इसके द्वारा विस्थापित नहीं किया जा सकता है, कि मतलब जो डा, डार्ट बनाया जाता है ड्रेस में उसको आप कैसे मतलब विस्थापित मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं ले जा सकते, नहीं की बात की जा रही है, ठीक है, ये आप पर देख, देख सकते हैं। तो जो टक्स होता है फिर या फिर डार्ट टक्स है या फिर आपका चुन्नट है या फिर नियंत्रण सीवन है। तो अगर नियंत्रण सीवन मतलब वही सीवन अगर आपका बिल्कुल कंट्रोल हो गया है, मतलब नियंत्रित है बिल्कुल, तो उसके द्वारा हम नहीं मतलब डार्ट को विस्थापित नहीं कर सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि संघर्ष के समाधान की सर्वोत्तम विधि है। तो संघर्ष के सम, एक सेकंड, संघर्ष के समाधान की सर्वोत्तम विधि आपकी प्रभुत्व है, समझौता है, वार्तालाप है, एकीकरण है। तो जब से जो सबसे सर्वोत्तम विधि है, कहीं कहीं पर ये एकीकरण दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर है वो आपका बी करेक्ट है, क्योंकि कॉम्प्रोमाइज़ मतलब इसमें सर्वोत्तम विधि दी गई है, ठीक है। ये जो आपका जहाँ से मतलब मैंने आंसर लिया है वो आपका समझौता होगा इसमें। फिर ये डिज़ाइन के बुनियादी सिद्धांतों में से एक है, संतुलन, रंग, रेखा, आकार। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर आपका सही होगा, सिद्धांत की बात हो रही है, मतलब प्रिंसिपल, वो क्या कहते हैं, डिज़ाइंस के जो प्रिंसिपल है, तो ऑप्शन उसमें आपका हो जाएगा संतुलन, जिसको हम लोग बैलेंस बोलते हैं। फिर है जन्म से छः सप्ताह तक शिशु को लगाया जाता है बीसीजी का टीका, डीपीटी का टीका, पोलियो का टीका या फिर D option all of the above, यानी कि उपर्युक्त सभी। तो सारा टीका लगवाया जाता है, ठीक है। और जन्म के तुरंत बाद कौन सा लगाया जाता है? बीसीजी का, तुरंत बाद, तुरंत भी लगा सकते हैं और छः सप्ताह तक भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर ऑप्शन में ये आता है आपका कि बीसीजी का टीका जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है, ये कथन कैसा है, तो आप ये बोलेंगे कथन पूरी रूप से मतलब पूर्ण तरीके से सही है, करेक्ट है ये, ठीक है। फिर है कि शिशु को पोलियो का टीका दिया जाता है मांसपेशी में, मुंह से, इंट्रा इंट्राडर्मल से या उपयुक्त सभी से। ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपने भी पिया ही होगा जब आप सात आठ साल तक के रहे होंगे तो मुंह से दिया जाता है, ठीक है। फिर विस्तृत टीकाकरण कार्यक्रम भारत में सबसे पहले प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस और इसके बाद दो हज़ार। तो ये जो शुरू किया गया था आपका उन्नीस सौ अठहत्तर में शुरू किया गया था।
फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृत विषाणुओं के टीके तैयार किए जाते हैं, तो किससे तैयार किए जाते हैं? प्लेग के, टाइफाइड के, मलेरिया के या रेबीज़ के? तो आपका तैयार किया जाता है रेबीज़ का जो टीका होता है वो मृत जीवाणुओं से तैयार, सॉरी मृत विषाणुओं से तैयार किया जाता है। कल वाले प्रैक्टिस सेट में हमने मृत जीवाणुओं से पढ़ा था, तो मृत जीवाणु का मतलब कि डेड बैक्टीरिया की बात हो रही है, ठीक है। तो बैक्टीरिया से किसके तैयार किए गए थे? हैजा के टीका तैयार किया गया था। कॉलरा का टीका मृत जीवाणुओं से तैयार किया गया था और, और मृत विषाणुओं से आपका रेबीज़ का टीका तैयार किया जाता है। फिर नेक्स्ट है, बच्चों में प्राकृतिक प्रतिकारिता प्राप्त की जाती है, तो इसमें आपका ऑप्शन स्तनपान द्वारा या गर्भावस्था में माता के अपरा द्वारा या फिर सी आपका उपयुक्त ए तथा बी दोनों। इसमें जो ऑप्शन आपका सही है वो क्या है? सी होगा, ठीक है। दोनों चीज़ों से प्राकृतिक प्रतिकारिता प्राप्त की जा सकती है। फिर नेक्स्ट है, लगाव से संबंधित बॉल्वी के, जॉन बॉल्वी जो थे, जॉन बॉल्वी के दृष्टिकोण के अनुसार नवजात शिशु का माता के साथ समीपता बनाए रखने के व्यवहार का कारण है। तो क्या कारण है कि बच्चा जो होता है वो छोटा रहता है तो वो बिल्कुल माँ से कनेक्टेड रहता है या माँ से एकदम, अ, क्या कहते हैं, बिल्कुल कनेक्शन फील करता है। तो सीख, इसको मतलब क्या टर्म कहा जाएगा? सीखना या फिर आनुवांशिक या फिर सहज प्रवृत्ति या फिर प्रबलन। तो ये जो आपका ऑप्शन सही होगा वो होगा आपका सहज प्रवृत्ति, ठीक है। ये मतलब एक सहज प्रवृत्ति है, बच्चा ऐसा करता ही करता है, वो चाहे कहीं का भी बच्चा हो, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से क्या यह अभिव्यक्त करता है कि बच्चा नए शब्दों तथा उनके अर्थ को बहुत तेजी से सीख रहा है, ठीक है। बच्चा अगर सीख रहा है नए शब्दों को भी और अर्थों को भी, तो क्या होगा? वाक्य रचना होगा, व्यवहारिक होगा, अर्थविज्ञान या ध्वनि विज्ञान। तो ऑप्शन नंबर आपका ये, ये वाला सी वाला राइट होगा कि बच्चा नई चीज़ें भी सीख रहा है और उसका अर्थ भी सीख रहा है, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे अर्थविज्ञान, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय ने सबसे पहले गृह विज्ञान में स्नातक कार्यक्रम प्रारंभ किया? अच्छा, एक चीज़ आप लोग मुझे बताइए, क्या मैं बहुत, जब मैं बोलती हूँ, जो मेरे बोलने की गति है या बोलने का जो मेरा स्पीड है वो बहुत तेज़ है क्या? मुझे लगता है कि मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलती हूँ, हालांकि मेरी आदत ही ऐसे कि मैं बहुत तेज़ बोलती हूँ। अगर लेकिन आप लोगों को लगता हो कि मैं थोड़ा और स्लो बोलना चाहिए तो आप लोग बताइएगा, तो मैं कोशिश करूँ कि मैं थोड़ा धीरे बोलूँ। हालांकि ये मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल है कि मैं थोड़ा स्लो बोलूँ, पर जब मुझे याद आता है कि मैं तेज़ बोल रही हूँ तो मैं स्लो बोलने लगती हूँ। फिर लगता है कि नहीं ठीक है, जल्दी जल्दी बोलना, मतलब जैसी एक अपनी फ्लुएंसी होती है वैसा ही मतलब वो एक नेचुरल होता है ना कि जो आपकी आदत होती है या जो आपकी हैबिट होती है। फिलहाल ऑप्शन पे आते हैं, तो कौन से में सबसे पहले ग्रेजुएशन प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था? आपका मद्रास यूनिवर्सिटी या दिल्ली यूनिवर्सिटी, एमएस विद्यालय, बड़ौदा और पंजाब विश्वविद्यालय। तो इसमें जो आपका ऑप्शन है वो आपका होगा दिल्ली विश्वविद्यालय, ठीक है। फिर है कि कृत्रिम प्रतिकारिता प्राप्त की जा सकती है। अभी हमने उधर प्राकृतिक प्रतिकारिता की बात करी, अब यहाँ कृत्रिम प्रतिकारिता। तो ये जो आपका है गामा ग्लोब्यूलिन, ये गामा ग्लोबुसिन नहीं गामा ग्लोब्यूलिन होगा, ठीक है। फिर आपका एंटीऑक्सीडेंट से या उपयुक्त सभी से या उपयुक्त में से कोई नहीं। सॉरी ये कलर आ गया भाई, वन मिनट। हाँ, तो इसमें जो आपका ऑप्शन होगा वो सी होगा, दोनों चीज़ों से कृत्रिम प्रतिकारिता प्राप्त की जा सकती है। फिर है कि एक सेकेंड, हाँ, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सेकेंड, हाँ, कि भारत में यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन कार्यक्रम की शुरुआत की गई 1945, 1966, 1970 या 1985 में आपकी। तो जो ये इम्यूनाइजेशन की मतलब ये चीज़ स्टार्ट करी गई वो आपका शुरू किया गया 1985 में, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने विश्वव्यापक टीकाकरण के लिए कार्यक्रम तैयार किया था। कब तैयार किया था? 1970 में, 1972 में, 1974 में, 1980 में। तो ये तैयार किया था 1974 यानी कि 1974 में। फिर है कि बच्चे के खसरा, शिशु के खसरा का टीका लगाया जाता है जन्म के तुरंत बाद, 3 माह में, नौ, 5 माह में या 9 माह में। तो ये जो टीका लगाया जाता है आपका कब? 9 माह में लगाया जाता है, ओके। फिर नेक्स्ट है हमारा, अब यहाँ से थोड़ा मैचिंग मैचिंग वाले खेलेंगे हम। तो एक है कि क्या बोल रहा है, एक प्रश्न जिसमें प्रश्नों के सेट होते हैं, इनको क्या कहते हैं? सुसंचरित प्रश्नों का जो एक सेट होता है उसको क्या कहते हैं? अच्छा, हम इसको बोलते जाते हैं और मैच करते जाते हैं, वरना ये बहुत टाइम टेकिंग हो जाएगा। देखिए जो ए है आपका, एक प्रश्न प्रश्नों जिसमें प्रश्नों के सेट होते हैं, तो ये जो प्रश्नों का सेट होता है इसमें आपका होता है, इसको बोलते हैं हम लोग प्रश्नावली। मैं यहाँ पे नंबर लिख दे रही हूँ, ठीक है। तो प्रश्नावली यानी कि ये आपका थर्ड से मैच करेंगे, ये जो ए, ये प्रश्नावली है आपका, जो प्रश्नों के सेट जिसमें होते हैं उसको हम लोग प्रश्नावली बोलते हैं। फिर है सुसंचरित प्रश्नों का एक सेट जिसमें शोधार्थी उत्तर नोट करता है, तो जिसमें हम उत्तर नोट करते हैं उसको बोलते हैं साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू। तो इसको हम लोग, और साक्षात्कार हमारा फर्स्ट नंबर पे है तो यहाँ हम इसको फर्स्ट से मैच करेंगे, ठीक है। फिर सी है हमारा विषय या स्थिति का नियोजित एवं विधि पूर्वक अवलोकन। तो इसको क्या बोलते हैं, जो हम किसी चीज़ को प्लान करके उसका प्रॉपर तरीके से उसको ऑब्जर्व करते हैं तो उसको हम बोलते हैं निरीक्षण। निरीक्षण को हम किससे मैच करेंगे, आपको सेकंड नंबर पे, तो हम इसको सेकंड यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ठीक है। फिर आपका एक बचा किसी कार्य या स्थिति को प्रश्नगत करने की अप्रत्यक्ष तकनीक। तो जो अप्रत्यक्ष तकनीक होती है वो क्या होता है, उसमें आपका ये 4 आपका होता है, ठीक है। तो I think अब मैच करने की जरूरत नहीं, आप आराम से समझ गए होंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी आप लेकर के रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट है, सब मैचिंग वाले ही हैं इधर। अब ये कठपुतली क्या है हमारा, बहुत आसान क्वेश्चन, परंपरागत है बिल्कुल। एक सेकेंड, देन नेक्स्ट है हमारा चार्ट। तो चार्ट को मतलब चार्ट कैसा साधन है आपका, वो है आपका ग्राफिक। चार्ट में हम कोई भी ग्राफ वगैरह भी बना सकते हैं। फिर कंप्यूटर आपका है, इलेक्ट्रॉनिक है। इसके बाद है छपा हुआ, छपा हुआ आपका जनसंचार, ठीक है, कोई भी आर्टिकल या कोई भी न्यूज़पेपर में जो न्यूज़ वगैरह छपती है। फिर नेक्स्ट है कि अब कुछ इधर है, क्या है, बुलीमिया। तो बुलीमिया हमारा क्या है, बुलीमिया किस तरह का विकार है, ये आपका खान पान का विकार है, ठीक है। फिर आपका किशोरावस्था क्या है, किशोरावस्था में किस तरह की मतलब दिक्कत आती है, तो वो आती है आपकी पहचान संकट, ठीक है। फिर आपका है सेकंड्स, तो जो सेकंड्स है आपका वो होता है आंखों की गतिशीलता से मैच करेंगे, और जो वर्निक एरिया होता है वो देखने और सुनने से रिलेटेड होता है। तो ये हमारा, ये इसको भी आपका मतलब मैं स्क्रीनशॉट ले सकते हो आराम से, मैचिंग मैचिंग हमारा हो गया, ठीक है। फिर है कि मल्टीपल, अब इसमें कुछ थ्योरीज दी गई हैं, वो किसने दिया है, किसके द्वारा प्रपोज की गई, ठीक है। तो मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी जो आपकी है वो किसकी है, एच गार्डनर यानी कि हावर्ड गार्डनर ने दी थी। इन्होंने आठ प्रकार की बुद्धि दी थी, जिसमें आपका म्यूजिकल इंटेलिजेंस, रीजनिंग, इसके बाद mathematical intelligence, spatial intelligence, language intelligence, इस तरीके की हैं आठ पूरी, ठीक है। तो इसको भी मैंने आपको बताया था ना, अगर आपने नहीं देखी है या आपको ये इंटेलिजेंस थ्योरी के बारे में नहीं पता है, लेट्स लर्न नामक चैनल पे जाइए, हिमांशी मैम ने बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है, वहाँ से आप आराम से पढ़ सकते हैं। पंद्रह से बीस मिनट की वीडियो होगी या आधे घंटे की होगी, लेकिन वहाँ से अगर आप पढ़ लेंगे तो आप कभी भी इसमें कंफ्यूज ही नहीं होंगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं, नेट में भी पूछा जाता है और TGT वगैरह में तो बस खाली इतना ही पूछ लेते हैं कि किसने प्रपोज करी है, बट आप इसको पूरा पढ़ लो कि TGT में भी वो घुमा के पूछ सकते हैं, कोई अलग बात नहीं, ठीक है। फिर आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज वाला किसने दे रखा है, जीन पियाजे ने, ठीक है, जीन पियाजे ने दिया हुआ है। फिर आपका क्रोनो सिस्टम किसने दिया है, क्रोनो सिस्टम आपका दिया है ब्रॉनफ्रिन ब्रूनर ने, ठीक है। फिर आपका इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरी बच गई, ये दिया है आपके स्टर्नबर्ग ने, ओके। इसका भी स्क्रीनशॉट ले, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। जितने भी लर्निंग थ्योरीज हैं उसके लिए आप लेट्स लर्न पे जाइए, वहाँ बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बता भी दे रही हूँ कि आप वहाँ जा करके पढ़ लीजिए, कहीं इधर उधर भागने से अच्छा आप वहाँ जाके पढ़ लीजिए, आपका बिल्कुल भी डाउट और सब कुछ खत्म हो जाएगा। और हाँ, एक चीज़ है कि इंग्लिश में है वो, लेकिन ये दे-, ये देखिए जो साइकोलॉजी के टर्म्स होते हैं चाइल्ड साइकोलॉजी के, इसको आप इंग्लिश में ही पढ़िए, उससे घबराइए नहीं। आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार वो देख लेंगे, फिर आपको कभी भी ना कन्फ्यूजन होगी, ना ही आपको कोई डर आएगा, ठीक है। तो इसलिए हिंदी इंग्लिश से घबराना नहीं, आप जाकर के वहाँ इंग्लिश में पढ़ लीजिए, नोट कर लीजिए, एकदम सब डर खत्म हो जाएगा। और, अ, थ्योरी तो इतनी बढ़िया आपकी क्लियर होगी, उतना अच्छा कोई नहीं पढ़ा सकता है। फिर नेक्स्ट है, क्या कहते हैं, नेक्स्ट हमारा फिर से मैचिंग मैचिंग आ गया, ये आपका वर्क सिम-, वर्क सिंप्लीफिकेशन से है, इसमें भी हमें मैचिंग मैचिंग करना है। तो देखिए ये जो स्मॉल सर्कल है, ये वाला जो है आपका, ये स्मॉल सर्कल है। तो जो स्मॉल सर्कल होता है उसका मतलब क्या होता है कि इसको हम करेंगे टू से मैच, क्योंकि इसका मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलना। फिर आपका बी है, तो बी आपका क्या है, बी आपका जो है ये बड़ा सर्कल है। तो जो बड़ा सर्कल होता है उसका मतलब क्या होता है, ऑपरेशन। ऑपरेशन बोले तो आपकी प्रक्रिया, यहाँ पे मैं थर्ड लिख दे रही हूँ, यहाँ हम लोग इसको प्रक्रिया से मैच करेंगे। चलो मैं मैच कर ही देती हूँ, बहुत गिचपिच गिचपिच हो जाएगा। फिर आपका सी, तो जो आपका सी ऑप्शन होता है, सी ये आपका एक रेक्टेंगल टाइप का है, इसको हम क्या करते हैं, ये आपका फोर्थ हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि ये क्वालिटी और क्वांटिटी का, अ, निरीक्षण करता है कि क्वालिटी और मतलब जो काम हो रहा है उसकी क्वालिटी कैसी है और कितनी मात्रा में काम हो रहा है, कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। अब एक आपका बच गया डी वाला जो होता है, इसमें देखिए ये स्मॉल सर्कल भी है और लार्ज सर्कल भी है, तो इसलिए देखिए यहाँ पर गति और प्रक्रिया, ठीक है, मतलब मोशन और प्रोसेस दोनों की बात हो रही है, इस वक्त दोनों का एक साथ होना, इसीलिए इसको दो सर्कल से यहाँ पे दिखाया गया, ठीक है। तो आपका ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा वो आपका फोर नंबर सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ए का दूसरा है और बी का आपका तीसरा है और सी का आपका चौथा है और डी का आपका पहला है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है आपका, एक सेकंड।
आ जाओ। हाँ तो देखिए जो आपका रेड कलर है बहुत आसान है। रेड कलर क्या है आपका प्राइमरी कलर में आएगा, ठीक है। हरा कलर आपका द्वितीय कलर में आएगा। फिर आपका स्लेटी कलर जो होगा वो तटस्थ में आएगा। अब बैगनी कलर भी हमारा द्वितीय में ही आता है, तो अब एक ऑप्शन को दो से मैच कर नहीं सकते, इसलिए हमें यहाँ पर थर्ड वाला मतलब तृतीय कलर मैच करना पड़ेगा, ठीक है। नेट में इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल मैच नहीं करता तो वो ऊपर नीचे कर देता है, तो इतना आपको अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड और सेंस ऑफ ह्यूमर लगा करके आंसर करना है। नेक्स्ट है कि विलियम पार्किंस जो थे, विलियम पार्किन ने क्या जो है सिंथेटिक कलर वाला दिया था ना, तो वो आया था अभी TGT में आया था। तो जो ए वाला ऑप्शन होगा, ये विलियम पार्किन ने कैसी डाई दी थी, मोविन डाई दी थी इन्होंने, ठीक है। ये मोविन डाई यहाँ पर वो नहीं रख है। फिर है ने, दूसरा है नेली सेठना। तो नेली सेठना जो किया जाता है वो आपका कलमकारी जो होता है, कलमकारी कहाँ का वो है उसको आप मुझे बताएंगे, ठीक है। कलमकारी कहाँ पे कपड़ों पे डिज़ाइन बनाई जाती है, कहाँ से है रिलेटेड, ये आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। फिर आपका सी है कैरोथर कैरोथर ब्रदर्स। तो कैरोथर ब्रदर्स जो थे इन्होंने क्या किया था, जो ये आपके फाइबर पॉलीमर पर इन जो है शोध किया था, रिसर्च किया था और आपका पॉलीमर वाले जो आपके फाइबर होते हैं उनका आविष्कार किया था। फिर आपका ये लो होगा, तो लो आपका ये एक्चुअली इसमें ये लो क्या है एग्जैक्टली दिया नहीं है, तो इसको फिलहाल मैच करेंगे हम लोग मर्सराइजेशन से। इसको मैंने इस, ये मैं नहीं ऐड करने वाली थी, फिर मैंने सोचा कि इसमें जो बाकी तीन क्वेश्चन के पॉइंट्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, तो ये सिर्फ एक की वजह से इसको जो है मतलब निकाला नहीं जा सकता, एलिमिनेट एलिमिनेट नहीं कर सकते हम। तो ये तीनों आपको याद रखना। लॉ मर्सराइजेशन क्या है इसका अगर मुझे आगे दिखता है कुछ डिस्क्रिप्शन तो मैं आपको बता दूंगी। फिर नेक्स्ट है ये देखिए डिमेंशिया दे रखा है। डिमेंशिया आपका किससे रिलेटेड है, डिमेंशिया आपको याद है ना कि डायरिया, डिमेंशिया, डर्मेटाइटिस और डेथ, ये चारों चीज़ें हो जाती है किससे, विटामिन डी थ्री की कमी से। विटामिन डी थ्री आपका क्या है, नियासिन, तो इसलिए हम नियासिन से मैच करेंगे। फिर आपका है क्रेटिनिज्म। तो क्रेटिनिज्म किसकी कमी से होता है, आयोडीन की कमी से, तो आयोडीन से मैच कर देंगे। फिर आपका है कैरेटोमलेशिया, बहुत ही आसान क्वेश्चन, विटामिन ए डिफिशियंसी। फिर आपका हाइपर केराटोसिस, तो हाइपर केराटोसिस जो आपका होता है ये फैट की कमी से होता है, ठीक। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा शबनम और लड्डू जलेबी, ये सब जो ये क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, नमूने हैं। तो ये नमूने कौन सी कढ़ाई में छापे जाते हैं उसकी बात की जा रही है। आपको एक मिनट फिर रुकना पड़ेगा। एक्चुअली संडे के दिन बहुत ही शांति नहीं मिल पाती है तो बड़ा दिक्कत होती है। फिलहाल इतना डिस्टर्ब हो रहा है आप लोगों को, उसके लिए सॉरी। तो चलिए फिर से मैच करते हैं। क्या मैचिंग है हमारा कि जो शबनम है वो कहाँ करी जाती है, वो जामदानी में, ठीक है। फिर है लड्डू जलेबी सैंपल कहाँ, नमूना कहाँ बनाया जाता है आपका, बांधनी पे, ठीक है। फिर टैपची कढ़ाई जो होती है वो चिकनकारी में करी जाती है, और पच्ची पत्ती जो होती है वो आपकी गुजरात की कढ़ाई में करी जाती है, ठीक है। ये आप एक एक नंबर याद कर सकते हैं, tgt pgt कहीं भी पूछा जा सकता है, ठीक है। ये आपको दे देंगे कि लड्डू जलेबी किस में किया जाता है, या टैपची किस में किया जाता है, या लड्डू जलेबी किससे रिलेटेड है, या शबनम किससे रिलेटेड है, इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। फिर है ये थोड़ा सा आपका नेट से रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन पूछा जा सकता है छोटे एग्जाम में भी। तो देखिए जो पोटे, पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड है आपका, वो क्या किया जाता है, वो अंगूर के रस से अगर जब वाइन वगैरह बनाई जाती है तो उसमें ये मिलाया जाता है, ठीक है। तो ये आपका अंगूर के रस से मैच करेंगे। फिर भी आपका सोडियम बेंजोएट, सोडियम बेंजोएट जो होता है वो आपका जेली वगैरह जब बनती है तो उसमें एंटीबैक्टीरियल उसके लिए डाला जाता है कि उसमें बैक्टीरिया वगैरह का वो ना हो। तो यहाँ पर ये पैक्टिन होना चाहिए, लेकिन ये पैक्टिया दे रखा है, ठीक है। तो पैक्टिन जो है वो जेली वगैरह में हम देखते हैं ना, मतलब जिसमें पेक्टिन होता है उसी फ्रूट से हम लोग, उसी फ्रूट से जेली बनाते हैं। तो ये यहाँ पे पेक्टिया लिख रखा है, ये पेक्टिन होगा आपका। तो ये जेली से रिलेटेड, इसलिए आपका ये ऑप्शन हम मैच करेंगे। फिर हमारा एसिटिक एसिड, ये एसिटिक नहीं है, एसिटिक एसिड, ठीक है। तो जो एसिटिक एसिड होता है वो आपका कहाँ डाला जाता है, जैम में, ठीक है। जैम भी हमारा फलों से बनता है। और फिर जो आपका सॉस है, ये सॉस बनाया जाता है अनानास के, अनानास के रस से भी आपका सॉस बनाया जाता है। तो ये आप देख सकते हैं कैसे कैसे मैच किया है, थोड़ा सा ऐसे से हो गया है, बट आपको दिखेंगे तो आराम से दिख जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, एक सेकंड, घर बनाते समय विभिन्न पदों को सही क्रम बताइए। जब हम घर बनाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं घर बनाते समय, सबसे पहले हम देखते हैं परिवार की ज़रूरत क्या है, ठीक है। ज़रूरत के बाद हम देखते हैं कि हमारा बजट क्या है, बजट के बाद हम घर का चुनाव, सॉरी जगह का चुनाव करते हैं और फिर हम जो है सामग्री का चयन करते हैं। तो ऑप्शन हम देख लेते हैं आपका first, third, two, one, four, तो ये आपका ए ऑप्शन ही सही होगा, ठीक है। सो परिवार की ज़रूरत, फिर बजट की योजना, फिर जगह का चुनाव, फिर सामग्री का चुनाव, ठीक। नेक्स्ट है ग्रामीण विकास के निम्नलिखित कार्यक्रमों को उनके प्रारंभ होने के वर्ष में, वर्ष के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो ये इसका मैंने कूट नहीं दिया क्योंकि कूट उसमें बिल्कुल गलत दे रखा था और कोई भी सही ऑप्शन नहीं था, तो मैंने इसको अपने आप से आपको मैं बता दे रही हूँ और आगे मैंने इंक्लूड भी कर रखा है। तो इसके बाद फिर है आपका, तो ये जो हमारा पहला है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, ये आपका आया था जो है 2006 में। मनरेगा का नाम सुना है आपने, इसका पूरा नाम यहाँ पे नहीं दे रखा है, तो ये आपका जो होगा ये मनरेगा वाला होगा, ठीक है। 2006, बहुत ही घटिया राइटिंग लिखा रही है, कोई नहीं मैं अच्छे से लिख देती हूँ। ये आपका होगा 2006, ठीक है। फिर काम के लिए जो अनाज कार्यक्रम आया था वो आपका आया था 1977 से 1978 के बीच, ठीक। फिर है ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं व बच्चों का विकास, तो ये आपने डोकरा का सुना होगा, ये डोकरा का है, ठीक है। डोकरा कब आया था हमारा 1982 में। और फिर जवाहर ग्राम समृद्धि योजना जो है आपकी वो कब आई थी, वो आपकी आई थी 1999, ठीक है। तो ये आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आगे मैंने लिख भी रखा है तो ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा कि गृह प्रबंधन के विभिन्न पदों का सही क्रम बताइए। सही क्रम आपका देखते हैं क्या है, नियोजन है, नियंत्रण है, पर्यवेक्षण है, मूल्यांकन है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, नियोजन करते हैं, फिर नियंत्रण करते हैं, फिर पर्यवेक्षण करते हैं, फिर मूल्यांकन करते हैं। तो आपका होगा आ, कौन सा होगा, one three two four, B option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन इज राइट. फिर नेक्स्ट है विटामिन ए की कमी के इन लक्षणों को रोग के इन प्रकटीकरण के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। कहने का मतलब विटामिन ए की डिफिशियंसी होती है तो कैसे कैसे चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले आपका होता है नाइट ब्लाइंडनेस, मतलब कि रात्रि अंधता होती है। फिर आपका होता है जीरोफ्थैल्मिया, ठीक है। फिर जीरोफ्थैल्मिया के बाद आपका होता है बाइटॉट स्पॉट, फिर आपका होता है लास्ट में केरेटोमलेशिया। तो आपका क्या होगा, दो तीन एक चार, तो दो तीन नहीं, दो तीन आपका दो तीन एक चार मतलब आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर है नेक्स्ट है आपका वसा अवशोषण की अवस्था के क्रम में इन्हें व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। कि मतलब जो जो फैट का अब्जॉर्प्शन होता है वो किस क्रम में होता है। तो सबसे पहले वसा का क्या होता है, इमल्सिफिकेशन होता है। इसके बाद आपका होता है म्यूकोजल अपडेट, ठीक है, म्यूकोजल अपडेट हो जाता है। इसके बाद फिर आपका होता है एस्टेरिफिकेशन, ठीक है, ईस्टर बन जाता है बिल्कुल। फिर लास्ट में आपका होता है काइलोमाइक्रोन फॉर्मेशन, ये साइलोमाइक्रोन नहीं काइलोमाइक्रोन फॉर्मेशन होगा, ठीक है।
तो काइलोमाइक्रोन के फॉर्म में ही जो फैट होता है वो एब्जॉर्ब हो जाता है, आपकी छोटी आंत की जो विलाई होती है। तो इसमें भी आपका एक तीन दो चार होगा, ठीक है, कौन सा, एक तीन दो चार, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन इज राइट. फिर नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रक्रियाओं को सही क्रम में व्यवस्थित करें, नीचे दिए गए कोड का उपयोग करें। चलिए कोड का उपयोग करते हैं भाई। तो गठरी बनाना मतलब कि बंडलिंग, या फिर कपड़ा फैलाना मतलब स्प्रेडिंग, स्प्रेड करना, मार्कर मेकिंग या फिर कटाई करना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम बनाते हैं कपड़े को फैलाते हैं, ठीक है, कपड़ा फैलाते हैं, फिर हम मार्कर मेकिंग करते हैं, इसके बाद हम क्या करते हैं, कटाई करते हैं, फिर हम उसको बंडलिंग करते हैं। तो इसमें आपका आ, क्या होगा, दो तीन चार, इसके बाद एक, मतलब दो तीन चार एक, इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सब नेट के क्वेश्चन है, नेट में आ सकते हैं आपके, और ऐसा मत कहिए Lt वगैरह में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर है वीविंग की निम्नलिखित प्रक्रियाओं को सही क्रम में अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। जो बुनाई की प्रक्रिया होती है उसकी बात हो रही है यहाँ पर, तो बुनाई की प्रक्रिया किस तरीके से करते हैं, shedding, picking, take up, beating up. तो सबसे पहले शेडिंग करते हैं, बात पता है, फिर पिकिंग होता है, इसके बाद फिर आपका होता है बीटिंग अप, फिर आपका होता है टेकअप। तो मतलब कि एक दो चार तीन, एक दो चार तीन, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर है हमारा नेक्स्ट, राष्ट्रीय फाइलेरिया कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी, कब हुई थी, 1950 में, उन्नीस सौ छाछठ में, इसके बाद आपकी उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो ये जो कब शुरुआत हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी आपकी उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सबके लिए स्वास्थ्य को प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है, मतलब जो डब्ल्यू एच ओ है, सब लोग को स्वास्थ्य अच्छा मिल जाए, वो कब तक निर्धारित लक्ष्य किया गया था, वो आपका किया गया था दो हज़ार तक, ठीक है। फिलहाल अभी तक सबको मिल नहीं पाया, पर फिर भी अब तो काफ़ी बीमारियों का मतलब कंट्रोल और एक उनका जो है मतलब हम लोग उससे बचाव के तरीके तो पता ही चल चुके हैं, तो पहले के कंपेरिजन में काफ़ी सुधार हुआ है। और कुछ सुधार तो हम पे भी डिपेंड करता है ना कि हम किस तरीके से अपनी लाइफ स्टाइल फॉलो करते हैं। अब आजकल तो इतनी बीमारियों से ज़्यादा तो डिसऑर्डर होने लग गए हैं कि किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है, किसी को डायबिटीज़ की है, किसी को ब्लड प्रेशर की है, तो ये सब डिसऑर्डर है, बीमारी नहीं है ये। बीमारी का नाम दे रखा है डिसऑर्डर इसलिए क्योंकि हम अपनी अलग अलग तरीके, गलत तरीके का लाइफस्टाइल अपनाते हैं और फिर हमारे बॉडी में गड़बड़ी उत्पन्न होती है, उसको हम बीमारी का नाम दे देते हैं। लेकिन जब कोई बीमारी होती है तो वो डिसऑर्डर से ही स्टार्ट होती है। अगर हम उस डिसऑर्डर को सही नहीं कर पा रहे हैं तो जाहिर सी बात वो आगे जा करके डिजीज़ बन जाएगी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय शिशु कल्याण समिति की स्थापना हुई थी, कब हुई थी, देखते हैं कब हुई थी। 1965 में, 1970 में, 1950 में, उन्नीस सौ बावन में। तो ये जो आपकी स्थापना हुई थी कब हुई थी, वो उन्नीस सौ बावन में हुई थी। फिर है केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड यानी कि सेंट्रल सोसाइटी वेलफेयर बोर्ड की स्थापना कब हुई थी, 1945, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पंचानवे। तो ये आपका बी ऑप्शन सही होगा, उन्नीस सौ तिरपन में स्थापना करी गई थी इसकी। फिर एक कुष्ठ रोग है, तो कुष्ठ रोग कैसा है आपका, एक सेकेंड, अरे संक्रामक प्रकृति का है, असंक्रामक प्रकृति का है, उपयुक्त तो दोनों है, उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो ये जो आपका ये संक्रामक प्रकृति का रोग है, ठीक है। भारत में मातृ शिशु दर का कारण है जनसंख्या वृद्धि, गरीबी, अशिक्षा, तो सभी है, सभी चीज़ों की वजह से जो है शिशु मृत्यु दर और माँ का और शिशु में जो एक डेथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है। पर्यावरण स्वास्थ्य की प्रमुख समस्या है, तो प्रमुख समस्या जो इसकी है सभी है, जल मृदा प्रदूषण भी है, वायु प्रदूषण भी है, नाभिकीय प्रदूषण भी है। तो आपका डी ऑप्शन राइट है। ये बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, पर फिर भी इसको जो है सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में यही एकदम से घुमा देते हैं हम, बिल्कुल ठीक है। तो इसके बाद चार हज़ार की जनसंख्या पर होनी चाहिए एक चिकित्सक, दो चिकित्सक, तीन चिकित्सक, चार चिकित्सक। इसमें इन्होंने दे रखा है एक चिकित्सक, लेकिन मुझे लगता है कि दो होने चाहिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा जनसंख्या रहेगी तो जो है मतलब भाई कम से कम दो तो होने ही चाहिए, है ना। चलिए फिलहाल राष्ट्रीय कुष्ठ नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, कब की गई थी? उन्नीस सौ पचास इक्यावन में, उन्नीस सौ चौवन पचपन में, या फिर आपका उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में, या फिर जो है आपका क्या कहते हैं उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में। तो ये जो आपकी शुरुआत की गई थी वो की गई थी उन्नीस सौ चौवन पचपन में, ठीक है। फिर है कि पोषण संबंधी समस्या के अंतर्गत आता है, मतलब न्यूट्रिशन डिफिशियंसी से रिलेटेड कौन सी समस्या है? रक्ताल्पता एनीमिया है, नाइट ब्लाइंडनेस है, प्रोटीन कैलोरी मालन्यूट्रिशन है, या उपयुक्त सभी है। तो सभी है, है ना। आपका लौह की कमी होगी तो रक्ताल्पता यानी एनीमिया हो जाएगा, विटामिन ए की कमी होगी तो अंधता हो जाएगी, प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन कब हो जाएगा? जब आप बिल्कुल भी प्रोटीन भी नहीं लेंगे, कैलोरी भी नहीं लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं। फिर विटामिन सी की कमी से हो जाता है, बहुत आसान है, पूरा नहीं पढ़ूंगी, स्कर्वी हो जाता है, ठीक है। बेरी बेरी आपका विटामिन बी वन की कमी से हो जाता है, और अंधता भी मैंने बताया ही, विटामिन सॉरी विटामिन ए की कमी से, ठीक है। विटामिन, अरे भाई रुक जा, चल इधर आ जा, तो ये आपका हो जाएगा, चलो मैं अच्छे से लिख देती हूँ, विटामिन ए की कमी, ठीक है। और अस्थि मृदुलता आपका विटामिन डी या फिर कैल्शियम की कमी से हो जाता है। अस्थि मृदुलता का मतलब आपका ऑस्टियोमलेशिया, ठीक है। तो आपका है ये। फिर नेक्स्ट है हमारा आहार की, आहार में आयोडीन की कमी से होता है, ये भी बहुत आसान है, पूरा नहीं पढ़ूंगी। घेंघा रोग हो जाता है, यानी कि ग्वाइटर हो जाता है आपका, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा रोग भारत की जन स्वास्थ्य समस्या नहीं है? तो ये कौन सा आपका हैजा है, मलेरिया है, क्षय रोग है या मधुमेह है। तो ये जो आपका जन स्वास्थ्य मतलब कि ये किसी को भी मतलब हो जाता है, किसी भी एज में हो जाना, किसी भी तरह के, छोटे बड़े बूढ़े किसी को भी। तो इसमें जो आपका है जो नहीं होता है, ठीक है, नहीं की बात करें तो आपका देखिए हैजा भी किसी को भी हो सकता है, मलेरिया भी किसी को हो सकता है, क्षय रोग भी किसी को हो सकता है। अब होने को तो आजकल मधुमेह भी हो जाता है, तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा वो मधुमेह हो जाएगा, ठीक है। लेकिन एक जैसे वो है कि मधुमेह क्या होता है कि आफ्टर फोर्टी ईयर्स के बाद होता है, हालांकि आजकल ये जो जुवेनाइल वाला होने लगा है, जुवेनाइल ऑन ये ऑनसेट डायबिटीज़, वो भी हो जाता है लोगों को, लेकिन एक जन स्वास्थ्य की समस्या ये नहीं है, ठीक है। तो आपका ये मधुमेह आपका इसमें डायबिटीज़ आपका करेक्ट आंसर होगा। फिर है संक्रामक रोग है, तो संक्रामक रोग इसमें से कौन सा है? मधुमेह है, उच्च रक्तचाप है, हैजा है, रिकेट्स है। तो इसमें जो आपका हैजा यानी कि कॉलरा है, ये आपका संक्रामक रोग है, ठीक है, ये फैल सकता है। मधुमेह जो है साथ में रहने से नहीं फैलेगा, उच्च रक्तचाप भी साथ में रहने से नहीं फैलेगा। उच्च रक्तचाप आपका सोडियम वाली डाइट आप बहुत ले रहे हैं, बहुत सेडेंट्री लाइफ है आपकी, बहुत ज़्यादा ओवरवेट है, मोटापा है, तो इस वजह से उच्च रक्तचाप हो जाता है, ठीक है। इसके बाद रिकेट्स आपका विटामिन डी की कमी से हो जाता है। और मधुमेह आप पता ही जब ग्लूकोज का प्रॉपर डाइजेशन नहीं हो पाता है तो जो है और इंसुलिन भी अपना काम नहीं कर पाता है तो हमें डायबिटीज़ हो जाता है। तो मुझे लगता है यहाँ पर हमारे आंसर आगे ख़त्म हो चुके हैं। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। इतनी देर के लिए आपने सुना और देखा, संडे को भी टाइम निकाला, उसके लिए थैंक यू। और चलिए फिर मिलते हैं, अब हम लोग दूसरी वीडियो में मिलेंगे। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई ज़रूर करते रहिए। जिस तरह से आप रोज़ खाना खाते हैं, रोज़ सोते हैं, मोबाइल चलाते हैं, गाना सुनते हैं, मतलब अपनी एक अनिवार्य कह सकते हैं, मतलब अनिवार्यतः आप अनिवार्य श्रेणी में शामिल कर लीजिए कि आपको डेली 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 पढ़ना है, और डेली नहीं तो कुछ देर तो पढ़ना ही पढ़ना है। और देखिए वही वाली मैंने एक दिन बोला था ना आपको, एक कोटेशन दिखाई थी कि परिश्रम का फल जो है सफलता ही होता है। अगर आपने परिश्रम करी है तो उसका आपको अच्छा ही फल मिलेगा, पॉजिटिव रिजल्ट ही आएगा आपका, ठीक है। तो आपको इत्मीनान से अपने माइंड को एकदम कूल रख के, पीसफुली करके आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है और अपना ध्यान रखना है और अपने परिवार परिवार का ध्यान रखना है और फिर आपको अपने समाज का, फिर अब आपको अपने देश का, सबका ध्यान रखना, सबका कल्याण के लिए, सबको, सबके लिए कल्याण को सोचना है आपको। तो चलिए वीडियो यहीं पे अब हम एंड करते हैं, मिलेंगे फिर दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए ध्यान रखिए, सभी को गुड डे, और मिलेंगे फिर से नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.